नवरात्र के पावन परपा आप सभी मित्रों को TV20 News परिवार की तरह से हार दिख सुब कामना हैं। आप देख रहे हैं TV20 News। बने रहे हमारे साथ मैं हो सोग बर्मा। बीस सतहतर अठाइस यानि नौचार एक बांच दो सुन्य साथ साथ दोवा। लेवन डोबल बेंच के आदेश के बाद भी नहीं दिया गया जबकि मार्ट 2017 से अनुदेशक सिर्चिकों को सातवे वेतन आयों के तहट नूचार देने का प्रस्ताव किन सरकार द्वारा पास हुआ था। उसका बजट भी जारी हुआ था लेकिन प्रदेश सरकार ने अपनी हिटलर साही वततान साही के बल पर नुदेशक सिर्चिकों का हग और अधिकार नहीं दिया। उसके बावजूद भी प्रदेश सरकार सुप्रीम कोड चली गई लगतार दस वरसों तक सरकार की प्रताणा से आतोकर समझता नुदेशक ने अनिरलिया कि महात्मा गादी की प्रतिमा पर मालयार पड़कर हर अभिवार को क्रमिक अंसर जाली रहेगा और क्या कुछ कहा है इस मामले में उससे सुनाने से पहले आपको बता दें कि इस मौक्वे पर अमर्जीत यादो संधीप यादो रीमा स्रीमा रंजना करुडा कांत अंजू सपन मेरा नाम अमर्जीत यादव है सबसे पहले तो मैं आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोग अंदेशक सिचक्संग की समस्याओं को जन जन तक पहुचाने के लिए आप लोग अपना मुल्य समय निकाल कर हम लोगों को समय दे रहे हैं और अपना सहयोग आप लोग कर रहे हैं यह अनुदेशक सिचक्संग का क्रमिक अ अंसन चला है यह क्रमिक अंसन 2 ऑक्टूबर सी चल रहे हैं और अंदेशक शिचक्संग ने यह निवड़े ली कि अनुदे में की निवुक्ति SparkJS 2013 जूलाय लेकिन वह 17,000 कर दिया गया और केंद्र से बजट भी आ गया लेकिन प्रदेश सरकार द्वारा वह 17,000 मांदे दिया नहीं गया इसके बाद जब अंदेशक सिचिकों ने कई बार अपनी मांगे मांगी धरना दिये तो इनके उपर लाठीया चार्ज हुई फिर इसके बाद क्य 2017 से अब तक का इनका बकाया मानदे 2017 से 17,000 की दर से भुकतान किया जया लेकिन परदेश सरकार द्वारा वह नहीं किया गया और कई बार करने के बाद भी ऐसा हुआ नहीं के उला आश्वासन दिया गया इसके बाद सरकार जो है अंदेशक सिचिकों के मामळेकु लेके प्रदेश सरकार को कि पहले जो उच नियाला का आदेश है वह इनका हक और अधकार देकर आए इसके बाद सुनवाई होगी लेकि इसके बाद भी हम लोगों का मान दे बढ़ा हुआ नहीं मिला है इसके लिए कई बार जब ऐसा हुआ तो हम लोग पूरे प्रदेश में अगले कारिकरम में प्रदेश सब्सक्राइब दो महीने के अंदर हम लोगों के काम पर शुनवाई नहीं होती है तो पूरे प्रदेश से प्रदेश सद्धक्ष जी भी साथ अगले कारिक्रम में प्रदेश द्धक्ष भी हमारे कारिकरम में आपर भी आएंगे और यह योजना बनाए गए कि हर जिले से पूरे अंदेशक पद्यात्रा निकालेंगे और उस पद्यात्रा को लेके लखनव चलेंगे लखनव पर विधान सभा के सामने पर योजना कारियाला पर हम लोग धर करें मवारान वरत जारी रहेगां